हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Bindass With Kartik में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे जिस प्लांट के बारे में बात करने वाला हूँ उस प्लांट का नाम है एस्पेरेगस। तो दोस्तों, इसमें कई वैरायटी आती है, इसकी फर्न भी आती है और फॉक्स टेल फर्न भी आती है, बहुत सारी वैरायटियाँ इसमें आती हैं। तो आप जो देख रहे हैं मेरे पास ये एस्पेरेगस का पौधा है और ये बहुत ही ज़्यादा इसमें छैला हुआ है, आप देख सकते हैं। ये हमारी रेलिंग है, इसमें ये छैला हुआ है और ये दो जो देख रहे हैं ये दो नई डंडियाँ निकली हुई हैं, ये भी ऐसे पहले निकलती हैं, फिर जब ये पूरी अपनी हाइट को रीच कर लेती हैं फिर ये ऐसी पत्तियाँ देना अपनी शुरू करती हैं। तो ये इसकी केयर बहुत ही आसान है दोस्तों, ये काफ़ी लोग लगाते हैं अपने घर में, लेकिन इसमें कोई भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती केयर की। लेकिन आप महीने में इसमें एक बार गुड़ाई ज़रूर कर दिया करिए और इसकी मिट्टी का एक बार ध्यान कर दिया करिए, क्योंकि ये हर महीने अपनी नई ब्रांचेस को निकालती है और नई अपनी ये लीव्स को फॉर्म करती है। इसलिए इसको ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती। फर्टिलाइज़र में आप इसको गोबर की खाद वगैरह दे सकते हैं और अपना देसी फर्टिलाइज़र जो भी होता है, घर का कंपोस्ट वगैरह जो भी आपका बनता हो घर में, जो भी उपलब्ध हो, वो आप फर्टिलाइज़र में इसको दे सकते हैं। और इसकी मिट्टी के बारे में बात करें तो इसमें पानी भी आप काफ़ी डालते रहिएगा, क्योंकि पानी इसको पसंद होता है। ये एक फर्न का पौधा है, ये वेल ड्रेड सॉइल होनी चाहिए, लेकिन इसकी ज़्यादा ओवर वाटरिंग अगर आप करेंगे तो पानी आपका मर जाएगा। पानी आपको बिल्कुल इसमें मेंटेन करके रखना है। गुड़ाई करते रहिएगा दोस्तों और फर्टिलाइज़र का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखिएगा, क्योंकि फर्टिलाइज़र इसको आप ज़्यादा मत दीजिएगा वरना ये सूख सकता है, ब्राउन हो सकता है। आपको इसको ग्रीन कलर अगर मेंटेन करके रखना है तो आप इसको सनलाइट में रखिए, जैसे कि मैंने रख रखा है। यहाँ पे डायरेक्ट सनलाइट मिलती है, हमारी मिट्टी पूरी अच्छे तरीके से सूख जाती है और तभी फिर मैं इसमें पानी डालता हूँ। इसलिए आपको इस बात का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है कि आप इसको आराम से रखें। तो ये देखिए कितना सुंदर पौधा है ये, जब ये छिल जाता है दोस्तों तब ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, देखने में भी बहुत अच्छा लगता है और बहुत प्यारा पौधा है ये। ये देखिए। तो दोस्तों ऐसी वीडियोस मैं बनाता रहता हूँ, आप सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे चैनल को।
दोस्तों, इस प्लांट को आप हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं और जितने भी पॉट हैं आपके उसमें लगा सकते हैं। ये बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है और बहुत ही अच्छा चलता है ये, और इसमें ज़्यादा आपको केयर करने की भी ज़रूरत नहीं होती। बस जहाँ पर दोस्तों आपको दिखे कि हमारी पत्ती सूख रही हैं वहाँ पर बस इसको कट कर दीजिए और ज़्यादा इसमें मेंटेनेंस की कोई ज़रूरत नहीं है। बस जहाँ पर आपको दिखे वहाँ पर शेप इसकी मेंटेन करते रहिएगा।
इसके दोस्तों जो बेस्ट फर्टिलाइज़र के बारे में अगर बात की जाए तो आप बोन मिल इसमें दे सकते हैं। बोन मिल वैसे मैं तो नहीं देता, लेकिन आप लोग चाहें तो दे सकते हैं अगर आपके यहाँ पे मिल जाए। दोस्तों आप वैसे भी लॉकडाउन चल रहा है, घर के बाहर मत निकलिए, जो घर में आपके फर्टिलाइज़र निकलता हो वही आप दीजिए। आप इसमें गोबर की खाद वगैरह दे सकते हैं जो कि ईजी अवेलेबल हो जाता है हर जगह पर। इसलिए आप गोबर की खाद या तो ऑनलाइन मंगवा सकते हैं या तो ख़रीद के या ला, ला, ला के अपने घर में भी तैयार कर सकते हैं। तो गोबर का फर्टिलाइज़र आप दीजिए, मैं भी गोबर का फर्टिलाइज़र ही देता हूँ, इसलिए आपको बता रहा हूँ। और दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना ही। चलिए मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।